bpsc TRE 2 में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक यानी TGT PGT के लिए जब आप अप्लाई करने जाते हैं तो एज EXEMPTION को लेकर के बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति बन चुकी है। इसमें गलती आयोग की भी है। आयोग ने कुछ दिन पहले जब आवेदन प्रारंभ हुए तो उस समय वेबसाइट पर कुछ चीज़ें अलग थी और आज की डेट में अगर आप आवेदन करने जाते हैं रजिस्ट्रेशन के माध्यम से तो उस समय चीज़ें बदल चुकी हैं। तो इससे और ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट होता है। एक बार जो आपने वेबसाइट डिजाइन कर दिया उसमें संशोधन नहीं करना चाहिए, या फिर आप क्लेरिफिकेशन दीजिए कि क्या अभ्यर्थी को करना है। इससे अभ्यर्थी खुद परेशान है, अभ्यर्थी बीपीएससी कार्यालय पर भी जा रहा है, वहां पर भी संतुष्ट जवाब नहीं मिल पा रहा है। अभ्यर्थी आखिर करे तो करे क्या? आप अगर आवेदन में गलती हो जाएगा तो बाद में आप खुद ही रिजेक्ट कर देंगे। यहाँ पर देखिए क्या समस्या आ रही है। जब पहले वेबसाइट पर जब आवेदन प्रारंभ हुए थे रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर देखिए बिहार STET PAPER 1 में पात्रता दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण का वर्ष यहाँ पर मेंशन किया गया था, ठीक है। और जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं, पहला देखिए 4 ईयर एज EXEMPTION का, दूसरा 10 ईयर एज EXEMPTION का और तीसरा अन्य था। ध्यान से देखिए केवल अन्य लिखा गया है और पहले पात्रता दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण का वर्ष था। और अब वेबसाइट पर क्या शो कर रहा है, यहाँ पर एज EXEMPTION शो कर रहा है और अन्य के जगह देखिए सबसे नीचे अन्य विषय हो गया है। अब इससे अभ्यर्थी किसी के भी मन में जाएगा, अगर पहली बार वेबसाइट ओपन कर रहा है। देखिए अगर आपने नोटिफिकेशन पढ़ा है तो ये तो बिल्कुल क्लियर है नोटिफिकेशन के हिसाब से कि ये एज EXEMPTION के लिए है, यानी कि आयु में छूट के लिए है, जो ओवर एज हो चुके हैं उसके लिए है। तो अगर आप ओवर एज हैं तो उस कंडीशन में ऊपर के दो विकल्प हैं कि आप 4 वर्ष का या फिर 10 साल का एज EXEMPTION लेना चाहते हैं, आयु में छूट लेना चाहते हैं। अगर आप आयु में छूट नहीं लेना चाहते हैं तो फिर आप अन्य सेलेक्ट करेंगे, ये तो अंडरस्टूड बात है, ठीक है। लेकिन इन्होंने किया क्या है कि एज EXEMPTION में इन्होंने सब्जेक्ट भी मेंशन कर दिया है। अब ये भी मन में अभ्यर्थियों के मन में कंफ्यूजन बनाया कि पहले वाले ऑप्शन में देखिए एक अलग सब्जेक्ट है, दूसरे वाले में अलग सब्जेक्ट है और तीसरे में, यानी कि अगर कोई पहले और दूसरे सब्जेक्ट में नहीं आता है तो वो फिर तीसरा विषय चुनेगा। ये भी तो एक माइंडसेट हो सकता है। अब जो इन्होंने वेबसाइट पर अपडेट किया है, देखिए इनमें सबसे नीचे अन्य विषय लिखा गया है, यानी कि ऊपर के दो विषय में अगर आपका नहीं है, विषय शो नहीं कर रहा है, सब्जेक्ट शो नहीं कर रहा है, तो आप अन्य विषय को सेलेक्ट करेंगे। मतलब इतना कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया है वेबसाइट पर कि अभ्यर्थी तो कंफ्यूज है ही, साथ ही साथ जो बीपीएससी के अधिकारी हैं वो भी क्लियर नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर इसमें क्या भरना है, क्योंकि आप दोनों चीज़ों को मेंशन कर रहे हैं। आपने पहले एज EXEMPTION लिखा यानी आयु में छूट लिखा, जब आपने आयु में छूट लिख दिया तो फिर विषय देकर के अभ्यर्थी कंफ्यूज क्यों कर रहे हैं, ये समझ से परे है। अब बहुत से अभ्यर्थियों का ये भी दावा है कि वो 2023 वाला जो STET अभी हाल ही में हुआ है उसमें उन्होंने क्वालिफाई किया हुआ है, और अगर मान लीजिए पहला विकल्प अगर किसी अभ्यर्थी का सब्जेक्ट वहां पर शो कर रहा है तो अगर वो विषय पर ध्यान दे करके अगर उसको पहले वाले विकल्प को चुन लेता है, अगर इसमें इनका सब्जेक्ट शो कर रहा है तो मैथ मान लीजिए एज it as a example, मान लीजिए किसी ने मैथ से STET PAPER 1 क्वालिफाई किया है, तो अगर विषय को ध्यान में रख करके करेगा तो पहला विकल्प चुन लेगा क्योंकि पहले विकल्प में मैथ दिख रहा है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि अभ्यर्थी जब आवेदन कंप्लीट करने जा रहा है तो वहां पर यहां से डेटा उठा ले रहा है और वहां पर STET 2019 दिखा रहा है, 2019 दिखा रहा है, जबकि उसका 2023 वाला स्टेट था। तो यहाँ पर ये सभी चीज़ें अभी क्लेरिफिकेशन होना बाकी है। अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया है तो कुछ दिन रुक जाइए, एक आध दिन रुक जाइए, हो सके बीपीएससी इसको लेकर के और क्लेरिफिकेशन दे दे, क्योंकि आवेदन प्रारंभ हो जा रहे हैं, बाद में इनके द्वारा वेबसाइट चेंज कर दिया जा रहा है, बाद में इनके द्वारा नोटिस जारी करके बताया जा रहा है कि ये यहाँ पर भरना था, जिसकी वजह से अभ्यर्थियों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि अगर एक चीज़ पर ये कायम रहते तो अपने हिसाब से अभ्यर्थी या फिर कोई भी टीचर आपको सजेस्ट कर पाता कि नोटिफिकेशन के हिसाब से और वेबसाइट के हिसाब से क्या आपके लिए ठीक रहेगा, अप्रोप्रिएट रहेगा। लेकिन यहाँ पर बार-बार वेबसाइट में भी बदलाव हो रहा है, जिसकी वजह से कन्फ्यूजन और ज़्यादा बढ़ जा रहा है। तो अभी आप लोग अगर आवेदन कर रहे हैं तो एक आध दिन रुक जाइए। वैसे रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि जो है वो 14 नवंबर है। तो इन सबको लेकर के एक साइकोलॉजिकल प्रेशर भी होता है कि कहीं अंतिम समय में ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि आवेदन ही ना हो पाए या फिर रजिस्ट्रेशन ही कंप्लीट ना हो पाए, तो उस समय में और दिक्कत होगी। ऊपर से फीस डिडक्शन वाला प्रॉब्लम अलग से बना हुआ है कि अभ्यर्थियों के फीस कट जा रहे हैं लेकिन वो वेबसाइट पर अपडेट नहीं हो पा रहा है। तमाम समस्याएं हैं जिसको लेकर के निश्चित तौर पर आयोग को स्पष्टीकरण दे देना चाहिए कि इसमें क्या भरना है अभ्यर्थियों को, आपने क्या भरा है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।